एक जंगल में दो चिड़िया रहती थीं, कोमल चिड़िया और मीनू चिड़िया। अभी बहुत ही छोटी थीं। वे दोनों आपस में बहनें थीं। कोमल चिड़िया और मीनू चिड़िया के माता पिता की मृत्यु हो चुकी थी। एक दिन वे दोनों नन्ही चिड़ियाएँ आकाश में उड़ रही होती हैं कि वे दोनों उड़ते उड़ते एक दूसरे से बहुत ही दूर निकल जाती हैं।
हाय रे, ये मैं कहाँ आ गई और मेरी बहन कोमल चिड़िया कहाँ है?
कोमल चिड़िया और मीनू चिड़िया एक दूसरे को बहुत ढूंढते हैं, लेकिन वे दोनों नहीं मिल पाते। कई साल बीत जाते हैं। अब तो वे दोनों चिड़ियाएँ बड़ी हो चुकी थीं। मीनू चिड़िया बड़ी होकर काफ़ी समझदार और रहमदिल हो गई थी, परंतु कोमल चिड़िया मीनू चिड़िया से बिल्कुल अलग थी। कोमल चिड़िया बहुत ही स्वार्थी थी। सिर्फ और सिर्फ कोमल चिड़िया को अमीरी से प्यार था।
मेरा ये घोंसला कितना पुराना हो गया है, अब मैं इस बेकार से घोंसले में नहीं रह सकती हूँ।
अरे कोमल बहन, अगर तुम इस घोंसले में नहीं रहना चाहती हो तो तुम ये घोंसला मुझे दे दो। मेरे पास रहने के लिए कोई भी जगह नहीं है।
ऐसे कैसे दे दूँ मैं तुम्हें ये घोंसला? हाँ, ये घोंसला अब बेकार हो गया है, लेकिन मैं तुम्हारी भलाई का क्यों सोचूं?
और फिर कोमल चिड़िया अपने पंजों से वे घोंसला ज़मीन में गिराकर तोड़ देती है और वहाँ से चली जाती है।
ये कोमल चिड़िया कितनी बुरी है। इस कोमल चिड़िया ने ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया है।
और फिर कोमल चिड़िया उड़ते उड़ते मीनू चिड़िया के घर के सामने वाले पेड़ पर आकर बैठ जाती है।
ये पेड़ तो कितना घना और मजबूत है, मैं यहाँ पर अपना घोंसला बना सकती हूँ।
फिर कोमल चिड़िया कुछ ही दिनों में वहाँ पर एक नया घोंसला बना लेती है। कोमल चिड़िया को देखकर मीनू चिड़िया कोमल चिड़िया के घोंसले में आती है।
आपका बहुत बहुत स्वागत है। आपने बहुत ही अच्छा पेड़ चुना है अपना घोंसला बनाने के लिए। ये बहुत ही मजबूत पेड़ है।
कोमल चिड़िया मीनू चिड़िया की सुंदरता और इसके गले में लटकी सोने की माला को देखकर दंग रह जाती है और मन ही मन सोचने लगती है।
अरे ये मीनू चिड़िया तो काफी अमीर लगती है, और तो और इसका तो कितना बड़ा सा घर है। बहुत बहुत शुक्रिया मीनू बहन, क्या आप इतने बड़े घर में अकेली रहती हैं? अरे नहीं नहीं, इस घर में तो मेरे साथ मेरा मुंह बोला भाई रहता है।
इतना कहकर वे मीनू चिड़िया वहाँ से चली जाती है। कोमल चिड़िया मीनू चिड़िया की अमीरी को देखकर बहुत ही मुतासिर होती है।
मीनू चिड़िया का एक भाई भी है, अगर मैं इससे शादी कर लूं तो ये घर मेरा भी हो जाएगा और फिर मैं इस मीनू चिड़िया को इसके घर से निकाल दूंगी।
और अगर मैंने इससे शादी कर ली तो मैं बहुत अमीर बन जाऊँगी।
फिर अगली सुबह हो जाती है। कोमल चिड़िया मीनू चिड़िया के घर में आती है।
आओ कोमल चिड़िया आओ, आज मैंने दाल चावल बनाए हैं, सब मिलकर दाल चावल खाते हैं। नहीं नहीं मीनू चिड़िया, मैं तुमसे एक बहुत ही ज़रूरी बात करने आई हूँ। ज़रूरी बात? वो क्या? मीनू चिड़िया, आज सुबह मैंने तुम्हारे मुँह बोले भाई को देखा था और मुझे तुम्हारा भाई बहुत ही पसंद आया है। मैं चाहती हूँ मेरी तुम्हारे भाई के साथ शादी हो जाए।
मीनू चिड़िया ये बात सुनकर बहुत ज़्यादा खुश होती है और कोमल चिड़िया के जाने के बाद मीनू चिड़िया अपने मुँह बोले भाई को कोमल चिड़िया की बात बताती है। उस चिड़े को भी कोमल चिड़िया बहुत पसंद आती है, परंतु वे चिड़ा अभी सिर्फ़ मंगनी करना चाहता था।
कोमल चिड़िया, तुम बहुत सुंदर हो और तुम मुझे बहुत पसंद भी हो, परंतु मैं चाहता हूँ कि अभी हम सिर्फ़ मंगनी कर लें।
कोमल चिड़िया अमीरी की लालच में इस चिड़े की सारी बात मानने लगती है। वे चिड़ा बिल्कुल भी अच्छा ना था। वे चिड़ा किसी से भी अच्छे से बात भी नहीं करता था और वे मीनू चिड़िया से भी बहुत नफरत करता था। इस चिड़े को कभी कोमल चिड़िया पसंद आती तो कभी कोई दूसरी चिड़ियाएँ पसंद आती, जबकि दूसरी तरफ़ कोमल चिड़िया अपने अमीर होने और मीनू चिड़िया को इसके घर से निकालने के सपने ही देख रही थी। कुछ दिन ऐसे ही चलता है। अब तो कोमल चिड़िया उस चिड़े से काफ़ी ज़्यादा घुल मिल गई थी। अब उस चिड़े को कोमल चिड़िया से ज़्यादा सुंदर चिड़िया नहीं मिली थी, इसी कारण वे कोमल चिड़िया की सारी बातें मानता था।
मानो चिड़ी, मैं तुम्हारी बहन मीनू चिड़िया से बहुत तंग आ चुकी हूँ। मैं मीनू चिड़िया मुझे बहुत तंग करती है और कभी-कभी तो वो मुझे मारती भी है।
मानो चिड़े के कुछ बोलने से पहले ही वहाँ पर मीनू चिड़िया आ जाती है।
कोमल चिड़िया, मैंने तुम्हें अपना सच्चा दोस्त माना था, परंतु मैं नहीं जानती थी कि तुम मुझसे इतनी नफरत करती हो। मानो चिड़ी, मेरे भाई, ये कोमल चिड़िया झूठ कह रही है। मैंने कोमल चिड़िया को आज तक कभी भी नहीं मारा है।
मानो चिड़ा बहुत ही लालची था। वे कोमल चिड़िया के बड़े घोंसले की लालच में मीनू चिड़िया को बहुत ही बुरा भला कहता।
तुम झूठ कह रही हो मीनू चिड़िया, मेरी कोमल चिड़िया बहुत मासूम है, वह कभी झूठ नहीं बोल सकती। तुम ज़रूर मुझसे और कोमल चिड़िया से जलती हो। मैं अब तुम्हें मजीद अपने घर में बर्दाश्त नहीं कर सकता हूँ। चलो मीनू चिड़िया, तुम मेरे घर से निकल जाओ।
मानो चिड़ी, ये घर सिर्फ़ तुम्हारा नहीं बल्कि हम दोनों का है। हम दोनों ने मिलकर ही ये घर बनाया था।
तो कोमल चिड़िया मीनू चिड़िया की एक बात नहीं सुनती और इसे इसके ही घर से बाहर निकाल देती है। मीनू चिड़िया उदास होकर वहाँ से चली जाती है।
वहीं से एक सोनू चिड़ा भी गुजर रहा होता है। वे मीनू चिड़िया को रोता देख इसके पास आता है।
अरे क्या हुआ चिड़िया, तुम रो क्यों रही हो?
मीनू चिड़िया सोनू चिड़े को सारी बात बता देती है।
ये तो बहुत गलत हुआ है तुम्हारे साथ मीनू चिड़िया। तुम्हारे पास रहने के लिए घर नहीं है तो क्या हुआ, मेरे पास भी नहीं है, बस मेरे पास ये सोने की माला है।
मेरे पास भी ये सोने की माला है।
अरे वाह, अगर हम ये दोनों माला बेच दें तो हम एक बहुत बड़ा घर खरीद सकते हैं।
मीनू चिड़िया सोनू चिड़े की बात सुनकर बहुत खुश होती है और वे दोनों अपनी अपनी सोने की माला बेचकर एक बहुत ही सुंदर सा घर खरीद लेते हैं, जो कि मानव चिड़े के घर से बहुत ही ज़्यादा सुंदर होता है। दूसरी तरफ़ मानव चिड़ा कोमल चिड़िया को अपनी बातों से बेवकूफ़ बनाकर इसे इसका सोने का अंडा हथियाना चाहता था। कोमल चिड़िया को हमेशा खूब से भी खूब तरक्की की तलाश रहती थी और यही कोमल चिड़िया की कमज़ोरी थी, जिसका मानव चिड़ा फ़ायदा उठा रहा था।
कोमल चिड़िया, मीनू चिड़िया और मानव चिड़िया ने अपनी अपनी सोने की माला बेचकर हमसे भी अच्छा घर बना लिया है और तो और अब वे दोनों कुछ ही दिनों में शादी भी करने वाले हैं। अगर तुम मुझे अपना सोने का अंडा दे दो तो मैं इसे बेचकर मीनू चिड़िया से भी ज़्यादा अच्छा घर ले लूँगा।
कोमल चिड़िया मीनू चिड़िया की जलन में अपना सोने का अंडा मानव चिड़े को दे देती है और वे मानव चिड़ा वे सोने का अंडा बेच देता है। अगले दिन मानव चिड़े के घर के सामने वाले पेड़ पर एक सुंदर सफ़ेद चिड़िया आ जाती है। अब तो मानव चिड़े को कोमल चिड़िया से भी ज़्यादा सुंदर चिड़िया मिल गई थी और अब मानव चिड़ा उस सफ़ेद चिड़िया के पास आता है और उससे शादी के लिए कहता है। सफ़ेद चिड़िया बहुत ही ज़्यादा लालची और चालाक थी, वे फ़ौरन हाँ कर देती है और फिर मानव चिड़ा कोमल चिड़िया को अपने घर से बाहर निकाल देता है।
बहुत बड़ी गलती की मैंने इस लालची चिड़े पर भरोसा करके, अब मेरे पास कुछ नहीं बचा है।
कोमल चिड़िया रोती हुई मीनू चिड़िया के घर के सामने से गुजर रही होती है तो वे देखती है कि मीनू चिड़िया अपनी बचपन की तस्वीर को देखकर रो रही होती है, जिसमें इसकी बहन कोमल चिड़िया भी होती है। ये सब देखकर कोमल चिड़िया बहुत दंग रह जाती है कि इसने अपनी खोई हुई बहन के साथ कितना बुरा किया, जिसकी सज़ा इसे अब मिल रही है। कोमल चिड़िया भी रोती हुई मीनू चिड़िया के घर में आती है और इसे देखकर सब कुछ सच बता देती है कि ये इसकी बचपन की तस्वीर है और वही इसकी खोई हुई बहन कोमल चिड़िया है।
मीनू चिड़िया ये सब सुनकर बहुत खुश होती है।
मीनू बहन, मुझे माफ़ कर दे, मैंने आपके साथ बहुत बुरा किया है, परंतु मुझे मेरी लालच की सजा मिल गई है। मानो चिड़ा मेरा सोने का अंडा बेचकर खा गया है और मुझसे शादी से भी इनकार कर दिया है। नहीं नहीं मेरी बहन, मुझे तुमसे कोई गिला नहीं है, बल्कि मैं तो बहुत खुश हूँ कि मुझे मेरी बहन वापस मिल गई है।
अब सब कुछ ठीक हो जाता है। कुछ ही दिनों के बाद खबर आती है कि मानो चिड़े को इसकी सुंदर सफ़ेद चिड़िया ने जहर देकर मार दिया है और सफ़ेद चिड़िया को मिट्ठू महाराज ने कैद कर लिया है। प्यारे दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि लालच एक बहुत बुरी बला है।